Hello Dosto, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित प्रयोगशाला सहायक भर्ती यानी कि lab assistant भर्ती परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार प्रथम पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने तीन मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें चौथा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, अगर आपने पिछले तीन मॉडल पेपरों का अगर टेस्ट नहीं दिया है तो परीक्षा नज़दीक है, आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा प्रयोगशाला सहायक मॉडल पेपर के नाम से, वहाँ पर फोल्डर मिलेगा, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। कुल सौ प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा, इसलिए टेस्ट है वो आपको रोजाना देना है। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। इसमें देखिए, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है बताइए। दोस्तों आप सभी को पता होगा नीति आयोग का जो अध्यक्ष है वो कौन है, तो वो होता है दोस्तों प्रधानमंत्री होता है नीति आयोग का अध्यक्ष। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखिए, मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री करता है। यहां पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, प्रधानमंत्री करता है। नेक्स्ट तीन नंबर प्रश्न, यदि लोकसभा का अध्यक्ष त्याग पत्र देना चाहे तो वह अपना त्याग पत्र निम्नलिखित में से किसको संबोधित करेगा? दोस्तों लोकसभा का अध्यक्ष अगर त्याग पत्र देना चाहे तो वो अपना त्याग पत्र किसे देगा? सीधा सा हो जाएगा इसमें, जैसे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देता है, ठीक उसी प्रकार लोकसभा अध्यक्ष है वो उपाध्यक्ष को अपना त्याग पत्र देगा। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा का जो उपाध्यक्ष होता है, ठीक है, उपाध्यक्ष होता है, उसको अपना त्याग पत्र देगा। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राज्यसभा को भंग किया जाता है, किसके द्वारा भंग किया जाता है बताइए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा यहां पर देखिए अनुच्छेद तिरासी एक, याद रखना दोस्तों, अनुच्छेद तिरासी एक के अनुसार राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसको कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए इसमें पांच वर्ष, इसमें छह वर्ष, इसमें प्रधानमंत्री की सलाह पर, यहां पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती है। ठीक है, आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों महाधिवक्ता। कौन होता है? महाधिवक्ता। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा महाधिवक्ता। सिक्स नंबर प्रश्न है, भारत में सबसे लंबी अवधि तक राष्ट्रपति रहे, बताइए।
दोस्तों भारत में सबसे लंबी अवधि तक जो राष्ट्रपति रहे हैं वो रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर है एक नंबर ऑप्शन सही, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है, मेजा बांध अवस्थित है। बताइए मेजा बांध कहाँ पर है? तो दोस्तों ये मेजा बांध है ये राजस्थान में है। कहाँ पर है? राजस्थान में। और राजस्थान में भी अगर मैं बात करूँ तो कहाँ पर है? तो ये दोस्तों भीलवाड़ा में है। कहाँ पर है? भीलवाड़ा में है। कौन सी नदी के ऊपर ये निर्मित है? तो दोस्तों नदी का नाम है कोठारी। कोठारी नदी के ऊपर ये बांध बना हुआ है, मेजा बांध। ठीक है, यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही। नेक्स्ट आठ नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से मुख्यमंत्री के संदर्भ में सही कथन है। बताइए मुख्यमंत्री के संदर्भ में कौन सा कथन है वो सत्य कथन है। देखिए मुख्यमंत्री राज्य के कार्यों के प्रशासन संबंधी विनिश्चय राज्यपाल को संसूचित करता है, बिल्कुल सही बात है साहब, करता है। आगे देखिए मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल मुख्य मुख्यमंत्री की सलाह पर करता है, बिल्कुल सही है। मुख्य जो अन्य मंत्री होते हैं उन सभी मंत्रियों की जो नियुक्ति है वो दोस्तों राज्यपाल करता है मुख्यमंत्री की सलाह पर। ठीक है, तो यहाँ पर ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए इसमें मुख्यमंत्री मंत्री परिषद के बैठकों की अध्यक्षता करता है। मुख्यमंत्री मंत्री परिषद के बैठकों की अध्यक्षता करता है, बिल्कुल सही बात है साहब, करता है। यहाँ पर तीनों ही कथन है वो मुख्यमंत्री से संबंधित बिल्कुल सही है। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नौ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भारत के संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? भारत के संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। देखिए राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध है वो अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी कि जब तक राष्ट्रपति की इच्छा रहती है तब तक वो अपने पद पर कार्य करता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए राज्यपाल के ऊपर अभियोग नहीं चलाया जा सकता, बाकी राष्ट्रपति के ऊपर चलाया जा सकता है, मुख्य न्यायाधीश के ऊपर चला जा, चलाया जा सकता है और उपराष्ट्रपति के ऊपर भी चलाया जा सकता है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत के आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? बताइए। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत का मंदिर है वो किसने कहा था? अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वो है जवाहरलाल नेहरू ने कहा था दोस्तों। यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर जवाहरलाल नेहरू ने कहा था।
ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्नलिखित में से 1932 में पूना समझौते से संबंधित कौन सा एक सही नहीं है? बताइए, निम्नलिखित में से 1932 में पूना समझौते से संबंधित कौन सा एक सही नहीं है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए 1932 के अंदर जो पूना समझौता हुआ था, ठीक है, उसमें देखिए सरकारी नौकरियों में दलित वर्गों का समुचित प्रतिनिधित्व है, समुचित प्रतिनिधित्व है दोस्तों अपना इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरा देखिए इसमें प्रांतीय विधानमंडल में दलित वर्ग के लिए स्थान आरक्षण बिल्कुल सही है, संयुक्त निर्वाचन मंडल पद्धति को स्वीकृति बिल्कुल सही है, केंद्रीय विधानमंडल में दलित वर्गों के लिए स्थान आरक्षण ये भी बिल्कुल सही है। दलितों के लिए दोस्तों आरक्षण का प्रावधान किया गया था, लेकिन यहाँ पे समुचित प्रतिनिधित्व है ये गलत दे रखा है इसमें। यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए सूची फर्स्ट में पर्वतीय दर्रा है, सूची सेकंड में राज्य है, सुमेलित करना है, बताना है कौन सा दर्रा कौन से राज्य में स्थित है। देखिए माना, ये माना जो माना दर्रा है ये दोस्तों का है। देखिए माना, नीति और लिपुलेख ये तीनों दर्रे हैं, ये दोस्तों कहाँ पर है? ये उत्तराखंड में है, ठीक है। यहाँ पर जो नाथुला दर्रा है ये सिक्किम में है, और जोजिला दर्रा ये जम्मू कश्मीर में है, और शिपकिला दर्रा ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश में है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार एक दो तीन, चार एक दो तीन, यानी कि अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? बताइए किस नदी का जो उद्गम स्थल है वो भारत में नहीं है? तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सतलज, ठीक है। सतलज नदी का जो उद्गम है वो दोस्तों तिब्बत के कैलाश पर्वत से, यानी कि कैलाश पर्वत पर जो मानसरोवर झील है, ठीक है, वहाँ से इसका सतलज नदी का उद्गम होता है, ठीक है। और अगर बात करो तो मानसरोवर झील के निकट में एक झील है जिसका नाम है राक्षस ताल झील, वहां से इसका उद्गम होता है, ठीक है। अगर आपको दोस्तों या तो राक्षस ताल झील दे देगा या फिर आपको तिब्बत मानसरोवर झील देगा, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन सही। नेक्स्ट आगे देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है वो है एशिया महाद्वीप। राइट आंसर इसमें दो नंबर का ऑप्शन हो जाएगा इसमें, और एशिया के बाद में दूसरा नंबर है अफ्रीका का। नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है जलोढ़ मृदा।
जलोढ़ मृदा है ये दोस्तों भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा है। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें सोलह नंबर का प्रश्न है, भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? बताइए। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन है वो इसमें सही है, वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे तीन कथन दे रखे हैं, कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है। मानसून सर्वप्रथम मालाबार तट पर पहुंचता है, बिल्कुल सही बात है साहब, पहुंचता है। आगे देखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून से राजस्थान में वर्षा नहीं होती, ये भी बिल्कुल सही है। जब स्थायी पवन कटिबंध दक्षिण की ओर स्थानांतरित होना शुरू करते हैं तो दक्षिण पश्चिम में मानसून निवर्तित हो जाता है, बिल्कुल सही है दोस्तों। इसमें तीनों ही कथन है वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ए बी सी तीनों ही इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय स्थित है, कहाँ पर स्थित है सभी को पता होगा दोस्तों, हेग नीदरलैंड में दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय है। यहाँ पर राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान में 2001 से 2011 के दौरान किस जिले की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम रही? राजस्थान में 2001 से 2011 के दौरान किस जिले की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम रही? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों देखिए न्यूनतम की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों वो है गंगानगर। ठीक है, दशकीय जो वृद्धि दर है वो न्यूनतम गंगानगर में रही, कितनी प्रतिशत, दस प्रतिशत रही। ठीक है, और सबसे अधिक जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो रही थी दोस्तों बाड़मेर में, कितनी, बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत, याद रखना आपको। ठीक है, यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। उन्नीस नंबर का प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है वो है दोस्तों सहारा मरुस्थल। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। नेक्स्ट है, बादशाह की उपाधि धारण करने वाला पहला तैमूर वंशीय शासक कौन था? बादशाह की उपाधि धारण करने वाला पहला तैमूर वंशीय शासक कौन था? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बाबर। कौन सा? बाबर। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बाबर। इक्कीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से कौन सा फसलों का समूह है जिसे निम्न भूमियों में और उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी के नदी डेल्टाओं में भारी मात्रा में उगाया जा सकता है, जहां उच्च ग्रीष्म तापमान होता है और वर्षा 180 सेमी से 250 सेमी तक बदलती है? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है।
निम्न में से कौन सा फसलों का समूह है जिसे निम्न भूमियों में और उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी के नदी डेल्टाओं में भारी मात्राओं में उगाया जा सकता है, जहां उच्च ग्रीष्म तापमान होता है और वर्षा 180 सेमी से 250 सेमी तक बदलती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है चावल, पटसन और चाय। चावल, पटसन और चाय। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बाईस नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, कैरेबियन सागर में होने वाले चक्रवर्ती तूफान क्या कहलाता है? कैरेबियन सागर में होने वाले चक्रवर्ती तूफान क्या कहलाता है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें हरिकेन। तो यहाँ पर अपना इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा? तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, हरिकेन। तेईस नंबर का प्रश्न है, निम्न को सुमेलित कीजिए। दोस्तों क्या करना है? निम्न को सुमेलित करना है। तो यहाँ पर अपने को बताना है कि कौन सी खान है वो कहाँ पर स्थित है। देखिए जस्ता व सीसा की खान कहाँ पर है? दोस्तों जस्ता व सीसा की जो खान है वो कहाँ पर है? ये दोस्तों रामपुरा अंगूचा भीलवाड़ा में है, बिल्कुल सही है। टंगस्टन की खान डेगाना नागौर में है, बिल्कुल सही है। तांबा की खान खेतड़ी सिंगाना झुंझुनू में है, बिल्कुल सही है। अबरक की जो खान है वो भीलवाड़ा में है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, चारों इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौबीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? दोस्तों बताइए कौन सा कथन है वो इसमें असत्य है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए भीलवाड़ा राजस्थान का मैनचेस्टर कहलाता है, बिल्कुल सही है। The Mewar sugar mills Bhopal Sagar Chittorgarh राज्य का सबसे पुरानी चीनी कारखाना है, बिल्कुल सही है। बोरानाडा जोधपुर में देश की पहली ग्वारगम परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित की गई है, बिल्कुल सही है दोस्तों, इसमें तीनों सही है। चौथा देखिए इसमें राजस्थान का ऊन उत्पादन में देश में सातवां स्थान है, गलत है। ऊन उत्पादन में दोस्तों पहला स्थान है राजस्थान का। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पच्चीस नंबर का प्रश्न है, निम्न को सुमेलित कीजिए। दोस्तों निम्न को अपने को क्या करना है, सुमेलित करना है। अपने को बताना है कि कौन सा वन है वो कहाँ पर ये है, वो बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे सालर वन, सालर के वन है वो दोस्तों कहाँ पर पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं दोस्तों अजमेर, अलवर, सिरोही और जयपुर में। ठीक है, अजमेर, अलवर, सिरोही और जयपुर में ये वन पाए जाते हैं सालर के वन। ठीक है, और भी देखिए दोस्तों यहाँ पे शुष्क सागवान वन, शुष्क सागवान वन दोस्तों उदयपुर, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में पाए जाते हैं, दक्षिण के अंदर पाए जाते हैं ये शुष्क सागवान वन। उष्ण सदाबहार वन, दोस्तों उष्ण सदाबहार वन है ये आबू सिरोही पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाते हैं और ढाक व पलास वन है ये दोस्तों राजसमंद और उदयपुर में पाए जाते हैं। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो एक तीन चार, दो एक तीन चार। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए हाड़ौती के पठार में राजस्थान का कौन सा क्षेत्र सम्मिलित किया जाता है? हाड़ौती के पठार में राजस्थान का कौन सा क्षेत्र सम्मिलित किया जाता है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दक्षिणी पूर्वी। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दक्षिणी पूर्वी। नेक्स्ट सत्ताईस नंबर का प्रश्न है, काठल की गंगा और कामधेनु के नाम से प्रसिद्ध नदियों के लिए सही सुमेलित युग्म कौन सा है? दोस्तों काठल की गंगा और कामधेनु के नाम से किसे जाना जाता है? दोस्तों यहाँ पर देखिए काठल की गंगा के नाम से दोस्तों माही को जानते हैं और कामधेनु के नाम से चंबल को जानते हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सुमेलित करना है दोस्तों, एक तरफ सिंचाई परियोजना है, दूसरी तरफ भाग लेने वाले राज्य हैं। यहाँ पर देखिए चंबल परियोजना, दोस्तों चंबल जो परियोजना है ये राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। राजस्थान और मध्य प्रदेश की ये संयुक्त परियोजना है। माही बजाज सागर परि जो परियोजना है, माही बजाज सागर जो परियोजना है, ये परियोजना दोस्तों राजस्थान और गुजरात की ये संयुक्त परियोजना है, ठीक है। सिद्धमुख परियोजना, सिद्धमुख परियोजना है ये दोस्तों किसकी परियोजना है? तो दोस्तों ये पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की ये सॉरी सिद्धमुख परियोजना है। ये केवल राजस्थान की, केवल राजस्थान की ये सिंचाई परियोजना है, ठीक है। और दोस्तों व्यास परियोजना है ये आ, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की यह संयुक्त परियोजना है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो तीन चार एक है, दो तीन चार एक है, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म इसमें सही नहीं है? यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें मैं आपको बताऊं, देखिए इसबगोल जालौर का प्रसिद्ध है, यानी कि इसबगोल का सर्वाधिक उत्पादन जालौर में होता है, बिल्कुल सही है। मेथी और पुदीना का उत्पादन नागौर में होता है सर्वाधिक, बिल्कुल सही है। अमेरिकन कपास का जो उत्पादन है वो यहाँ पे बीकानेर गलत दे रखा है दोस्तों। अमेरिकन कपास का जो उत्पादन है ये दोस्तों कहाँ पर होता है सर्वाधिक? तो ये गंगानगर में होता है दोस्तों, ठीक है। और दशमक गुलाब की जो खेती है ये दोस्तों पुष्कर में की जाती है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार सॉरी तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। तीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? दोस्तों बताइए कौन सा कथन है वो इसमें बिल्कुल सत्य है। यहाँ पर देखिए राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र बीकानेर में स्थित है, बिल्कुल सही बात है साहब, ठीक है। यहाँ पर राष्ट्रीय ऊन अनुसंधान केंद्र है ये बीकानेर में है, ठीक है।
देखिए राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र बारह में स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र बारह में स्थित है, ये गलत दे रखा है। यहाँ पर क्या दे रखा है? गलत दे रखा है। दोस्तों राष्ट्रीय जो अश्व अनुसंधान केंद्र है ये दोस्तों जोधपुर में है, बारह में नहीं है, ठीक है। केंद्रीय पशु पशु नस्ल सुधार केंद्र, केंद्रीय पशु नस्ल सुधार केंद्र ये चित्तौड़गढ़ में स्थित है। दोस्तों यहाँ पर देखिए केंद्रीय पशु नस्ल सुधार केंद्र है ये सूरतगढ़ गंगानगर में स्थित है। और केंद्रीय भेड़ नस्ल सुधार केंद्र है ये यहाँ पे चूरू में स्थित है, जो कि इसमें गलत दे रखा है। ये जो केंद्रीय भेड़ नस्ल सुधार है ये अविका नगर टोंक में स्थित है। तो यहाँ पर इसमें एक ही सत्य है, पहला एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। इकतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए कोयला की खाने दे रखी है और जिला दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कौन सी कोयला की खाने या गैस की खाने है वो कौन से जिले में स्थित है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए इसमें केसर देसर की जो खान है वो कहाँ पर है? केसर देसर की खान बीकानेर में है। कपूड़ी, कपूड़ी की खान कहाँ पर है दोस्तों? ये कपूड़ी है, ये कहाँ पर है? तो ये बाड़मेर में है। कहाँ पर है? बाड़मेर में। और माना सुख है दोस्तों, ये माना सुख नहीं है, माता सुख है, ठीक है। तो ये ये कान जो माता सुख की जो खान है ये कहाँ पर है? तो ये नागौर में है दोस्तों, ये माता सुख, ठीक है। तनोट कहाँ पर है? तो ये जैसलमेर में है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन चार दो एक, तीन चार दो एक इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे तीन चार दो एक कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर किन जिलों में रही? तो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर है ये दोस्तों देखिए बाड़मेर में रही, जैसलमेर में रही, जयपुर में, इन तीनों में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर रही। बाड़मेर में 32.5, जैसलमेर में 31.8 और जयपुर में 26.2 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, इसका बिल्कुल सही। तैंतीस नंबर प्रश्न है, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है। बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देखिए व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में, ये सभी में। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। चौंतीस नंबर का प्रश्न है, बच्चों में संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? बच्चों में संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है विद्यालय एवं कक्षा में। विद्यालय एवं कक्षा में दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, बच्चों के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक के की सहायता करता है। बताइए, बच्चों के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है, अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए इसमें शिक्षार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप में संबोधित करने में। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए छत्तीस नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समस्या समाधान उपागम का विशेष चिन्ह है? बताइए। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समस्या समाधान उपागम का विशेष चिन्ह है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित रूप से दिया होता है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे पहला ही कथन है वो दोस्तों इसमें बिल्कुल सही दे रखा है। यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। सैंतीस नंबर का प्रश्न है, किशोरावस्था में बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? किशोरावस्था में बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए, शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन से समायोजन करना। शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन से समायोजन करना, ये किशोरावस्था में बच्चे आ, समस्या का सामना करते हैं। ठीक है, शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन से समायोजन करना का सामना करते हैं। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अड़तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस स्तर के बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? निम्न में से किस स्तर के बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है किशोरावस्था के। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, किशोरावस्था इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है, अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है किशोरावस्था के दौरान। किशोरावस्था के दौरान सबसे अधिक गहन और जटिल समाज जटिल समाजीकरण होता है। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। चालीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, यदि किसी बालक की मानसिक आयु 20 वर्ष तथा वास्तविक आयु 16 वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी। तो दोस्तों उसकी बुद्धि लब्धि है वो कितनी होगी? दोस्तों बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का अगर मैं सूत्र बताऊं आपको तो क्या होता है, वास्त सॉरी मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। तो यहाँ पे मानसिक आयु कितनी है? मानसिक आयु है दोस्तों इसमें 20 वर्ष, वास्तविक आयु कितनी है 16 वर्ष इंटू हंड्रेड। काट लीजिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए चार से ये चार बार सोलह में चार का भाग दिया तो दोस्तों ये चार बार कटा, यानी कि चार से सोलह चार बार कटे, और पच्चीस में चार का भाग दिया, सॉरी सौ में पच्चीस का भाग दिया तो दोस्तों चार बार गया तो यहाँ पे पच्चीस आ जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे देखिए बीस में चार का भाग दिया तो कितने बचे, तो दोस्तों यहाँ पे पाँच बचे, तो यहाँ पे पाँच इंटू पच्चीस करोगे तो कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस। तो यहाँ पे एक सौ पच्चीस उसकी बुद्धि लब्धि होगी। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, बुद्धि लब्धि के संबंध में क्या सत्य है? बुद्धि लब्धि के संबंध में क्या सत्य है? यहाँ पर देखिए दोस्तों, बौद्धिक आयु से व्युत्क्रमी संबंधी, बौद्धिक आयु से व्युत्क्रमी संबंधित, तो दोस्तों ये गलत हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए इसमें कालानुक्रमिक आयु से प्रत्यक्ष संबंधित, बिल्कुल ये भी गलत हो जाएगा। कालानुक्रमिक, कालानुक्रमिक आयु से व्युत्क्रमी संबंधित, ये बिल्कुल सही है दोस्तों। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए बुद्धि लब्धि बालक या व्यक्ति को सामान्य योग्यता के विकास की गति बताती है। यह कालानुक्रमिक आयु से यानी कि कालानुक्रमिक आयु के व्युत्क्रम से संबंधित है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अंतर्व्यक्तिक बुद्धि से तात्पर्य है, बताइए दोस्तों यहाँ पे अंतर्व्यक्तिक बुद्धि से क्या तात्पर्य है? इससे तात्पर्य है दोस्तों स्वयं की क्षमताओं एवं कमजोरियों की पहचान करना। यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। तियालीस नंबर प्रश्न है, माध्यमिक कक्षा में एक अध्यापक छात्रों में चिंतन का विकास कर सकता है। माध्यमिक कक्षा में एक अध्यापक छात्रों में चिंतन विकास कर सकता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए छात्रों की समस्याओं का साम-, समाधान करके, छात्रों की समस्याओं का समाधान करके, तर्क और वाद विवाद की प्रतियोगिताओं का आयोजन करके, बिल्कुल सही है। छात्रों की रुचियों का विकास करके, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ पे चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए चौवालीस नंबर का प्रश्न है, प्रतिबिंब अवधारणा प्रतीक एवं संकेत भाषा शारीरिक क्रिया और मानसिक क्रिया अंतर्निहित है। प्रतिबिंब अवधारणा प्रतीक एवं संकेत भाषा शारीरिक क्रिया और मानसिक क्रिया अंतर्निहित है। अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विचारात्मक प्रक्रिया। यहाँ पर चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इसमें याद रखना, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें चरित्र का विकास होता है। दोस्तों चरित्र का विकास होता है, अपना राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें इच्छा शक्ति द्वारा, बर्ताव व व्यवहार द्वारा, नैतिकता द्वारा, इन सभी के द्वारा चरित्र का विकास होता है। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए व्यवहार का करना पक्ष में आता है, बताइए किसके क्षेत्र में आता है दोस्तों? व्यवहार का करना पक्ष किसके क्षेत्र में आता है? यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सीखने के संज्ञानात्मक क्षेत्र में आता है दोस्तों, ठीक है, सीखने के संज्ञानात्मक क्षेत्र में आता है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की दृष्टि से एक अच्छा शिक्षक वह है जो, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की दृष्टि से एक अच्छा शिक्षक वह है जो, जो दोस्तों देखिए जो, अ, सोचता है कि बातचीत का सीखने के संसाधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। यहाँ पर अपना चार नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 48 नंबर का प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया से सीखने का स्थानांतरण हो सकता है। बताइए, सीखने की प्रक्रिया से सीखने का स्थानांतरण हो सकता है। अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए सकारात्मक नकारात्मक सुनने। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 49 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह निम्न में कौन सा है? जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह निम्न में कौन सा है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इदम। तो यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इदम इसका बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए 50 नंबर का प्रश्न है, मानसिक रूप से पिछड़े बालकों के लिए निम्न में से कौन सी व्यूह रचना कार्य करेगी? मानसिक रूप से पिछड़े बालकों के लिए निम्न में से कौन सी व्यूह रचना कार्य करेगी? तो दोस्तों बताइए कौन सी व्यूह रचना कार्य करेगी? यहाँ पर देखिए विद्यार्थियों को लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना, विद्यार्थियों को लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना ये व्यूह रचना कार्य करेगी। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। इक्यावन नंबर प्रश्न है, 140 से अधिक बुद्धि लब्धि वाले बाल, बालकों या बच्चों को किस श्रेणी में रखेंगे? बताइए 140 से अधिक बुद्धि लब्धि वाले बच्चों को किस श्रेणी में रखेंगे? इसका राइट आंसर हो जाएगा, बताइए कौन सी श्रेणी में रखेंगे? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रतिभाशाली की श्रेणी में रखेंगे, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट बावन नंबर का प्रश्न है, मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु है। दोस्तों मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु कौन से हैं? तो वो है इसमें उद्देश्य, अधिगम, अनुभव, ठीक है, वह मूल्यांकन के उपकरण, ठीक है, ये तीनों यानी कि एक तो उद्देश्य, दूसरा अधिगम और तीसरा है अनुभव व मूल्यांकन के उपकरण। तो ये तीन महत्वपूर्ण बिंदु है मूल्यांकन प्रक्रिया के। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। तिरपन नंबर प्रश्न है, सृजनात्मकता विकास में सहायक नहीं है। सृजनात्मकता विकास में सहायक नहीं है तो बताइए क्या सहायक नहीं है? तो दोस्तों वो है इसमें भाषण। यहाँ पे दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भाषण इसका बिल्कुल सही। चौवन नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रतियों से होती है, यह अवस्था है। बताइए बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था है। यहाँ पर अपना राइट आंसर हो जाएगा, यह अवस्था है दोस्तों सात से बारह वर्ष तक की, ठीक है, सात से बारह वर्ष तक की। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए इसमें निम्न को सुमेलित कीजिए। दोस्तों एक तरफ गीत दे रखे हैं, ठीक है, यानी कि गीतों के नाम दे रखे हैं, दूसरी तरफ अपने को यह बताना है कि किससे संबंधित वो गीत है। यहां पर देखिए दोस्तों, थोड़ा छोटा कर लेता हूं जिसमें चारों के चारों गीत आ जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे कामड़, जो कामड़ गीत है, ठीक है, ये दोस्तों कब गाया जाता है? तो ये कामड़ गीत है, ये गाया जाता है दोस्तों विवाह पर दूल्हे को बुरी नजर से बचाने के लिए गाए जाने वाला जो गीत है वो होता है कामड़ गीत। ठीक है, सीठने, सीठनी जो गीत है ये दोस्तों बारात के वधू के घर पहुंचने पर वधू पक्ष द्वारा गाए जाने वाले जो गाली गीत होते हैं उनको बोलते हैं सीठने। कोयलड़ी, कोयलड़ी बोलते हैं दोस्तों किसको? तो ये विदाई के अवसर पर स्त्रियों द्वारा गाए जाने वाला गीत है वो होता है कोयलड़ी। और जुआ जुई ये जो गीत है ये दोस्तों विवाह के उपरांत है वर वधू के बीच खेले जाने वाला जो खेल होता है वो होता है दोस्तों जुआ जुई। ये गीत नहीं होता, ये खेल होता है। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार तीन दो एक इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चार तीन दो एक यानी कि एक नंबर का ऑप्शन अपना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए छप्पन नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन युग्म सही है? दोस्तों कौन सा युग्म इसमें सही है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं। देखिए खड़ताल ये सुशीर वाद्य यंत्र है, सुशीर वाद्य वाद्य यंत्र है ये, ठीक है, बिल्कुल सही है। बांकिया है ये घन वाद्य यंत्र है। डेरू सुशीर वाद्य यंत्र है। रबाब यहाँ पे तत्व वाद्य यंत्र दे रखा है जो कि गलत दे रखा है, आपको कमेंट में बताना है कि रबाब है ये कौन सा वाद्य यंत्र है। ठीक है, यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नांकित जातियों या जनजातियों, पंथों या उनके नृत्य को सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर अपने को क्या करना है, सुमेलित करना है कि कौन सा नृत्य कौन सी जनजाति का है। यहाँ पर देखिए दोस्तों गैर नृत्य ये भील जनजाति का नृत्य है, बिल्कुल सही है। कच्ची घोड़ी नृत्य ये शेखावाटी के बावरिया जाति के लोग इस नृत्य को करते हैं, बिल्कुल सही है। संकरिया नृत्य कालबेलिया जाति के नृत्य के द्वारा ये नृत्य किया जाता है, ठीक है। और अग्नि नृत्य ये जसनाती संप्रदाय के द्वारा ये नृत्य किया जाता है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार, चारों इसमें क्या है बिल्कुल सही है, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें गोमा, मीणा, कालू कीर, कान गुजरी, नियावंड व नाहर आदि हैं। गोमा, मीणा, कालू कीर, कान गुजरी, नियावंड व नाहर आदि हैं। तो ये क्या है दोस्तों? ये है छोटी नाटिकाएं हैं जिनका मंचन गौरी उत्सव में किया जाता है। छोटी नाटिकाएं हैं जिनका मंचन गौरी उत्सव में किया जाता है। यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए 59 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है अपना इसमें दोस्तों भिखन जी हैं, ये तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही।
साठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, गोरादाई की धरती का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? गोरादाई की धरती का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, वो करवाया गया था दोस्तों राजा अजीत सिंह के द्वारा। राजा अजीत सिंह के द्वारा दोस्तों गोरादाई की धरती का निर्माण करवाया गया था, यानी कि छतरी का, ठीक है, धरती नहीं छतरी है, ठीक है। गोरादाई की छतरी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो राजा अजीत सिंह के द्वारा करवाया गया था। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भील गरासिया जनजाति में दापा का अर्थ क्या है? दोस्तों दापा का, दापा प्रथा का नाम तो आपने सुना ही होगा। दोस्तों इसमें क्या होता है, दापा प्रथा मतलब होता है कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष से कन्या के बदले में राशि, धनराशि, यानी कि राशि या धनराशि लेना, यानी कि अपने राजस्थान में तो उल्टा सिस्टम है, ठीक है, जैसे राजपूतों में, जाटों में और मीणाओं में, इनमें क्या होता है कि इनमें कन्या के साथ साथ अपन जो दहेज देते हैं, ठीक है। और भील जनजाति में क्या होता है, दापा प्रथा में क्या होता है कि उल्टा सिस्टम होता है, लड़के वाले लड़की वाले को दहेज देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? तो कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है सौर ऊर्जा। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, सौर ऊर्जा। नेक्स्ट आगे देखिए, नेजा है। ये नेजा क्या है दोस्तों? नेजा है ये रामदेव जी की पचरंगी पताका है, रामदेव जी की पचरंगी पताका है नेजा। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। चौसठ नंबर का प्रश्न है, दसवीं शताब्दी का प्रसिद्ध अंबिका मंदिर है। तो दोस्तों ये कहाँ पर है? दसवीं शताब्दी का प्रसिद्ध अंबिका माता मंदिर ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये जगत में है। कहाँ पर है? जगत में। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, तिमणिया पहना जाता है। दोस्तों ये तिमणिया आभूषण है, ये कहाँ पर पहना जाता है? ये पहना जाता है दोस्तों महिलाओं द्वारा गले पर पहने जाता है ये आभूषण, तिमणिया आभूषण। यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। छियासठ नंबर का प्रश्न है, किस चित्र शैली में मतीराम रचित उन्नीसवीं शताब्दी की हिंदी साहित्यिक रचना रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया था? बताइए, किस चित्रशैली में मतीराम रचित उन्नीसवीं शताब्दी की हिंदी साहित्यिक रचना रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है? बताइए कौन सी चित्रशैली में? यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों इसमें मारवाड़ चित्रशैली में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, मारवाड़, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्न को सुमेलित कीजिए, एक तरफ हस्तकला है, दूसरी तरफ प्रसिद्ध केंद्र है। बताइए, अपने को बताना है कि कौन सी कला कहाँ की प्रसिद्ध है। दोस्तों थेवा कला, थेवा कला ये कहाँ की प्रसिद्ध है? तो ये प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है, ठीक है। और मेथेरण कला, मेथेरण कला दोस्तों बीकानेर की प्रसिद्ध है। मेथेरण कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो ये बीकानेर की प्रसिद्ध है, ठीक है। और देखिए दोस्तों इसमें अजरक प्रिंट, अजरक प्रिंट है ये दोस्तों बाड़मेर का है प्रसिद्ध, और मलीर प्रिंट भी बाड़मेर का प्रसिद्ध है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा?
देखिए दो एक तीन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो एक तीन चार यानी कि अपना इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए वापस अपने को सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे एक तरफ कंपनी दे रखी है, दूसरी तरफ स्थान दे रखा है, अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा इसमें सही है, ठीक है। देखिए steel authority of India limited ये कंपनी कहाँ पर है दोस्तों? Steel authority of India limited ये कंपनी है दोस्तों कहाँ पर? तो ये दिल्ली में है दोस्तों। कहाँ पर है? दिल्ली में। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ये तो सभी को पता होगा दोस्तों कहाँ पर है, तो ये उदयपुर में है। और देखिए इसमें heavy engineering corporation limited, heavy engineering corporation limited तो ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये रांची में है, झारखंड रांची में। और इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड दोस्तों, इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड है ये कहाँ पर है? तो ये कोटा में है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार दो तीन एक, चार दो तीन एक अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, चार दो तीन एक यानी कि अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए निम्न मंदिरों को उनके स्थान से सुमेलित कीजिए। एक तरफ मंदिर है, दूसरी तरफ स्थान है। देखिए दोस्तों यहाँ पर अपने को बताना है मीराबाई का मंदिर कहाँ पर है, ठीक है दोस्तों। क्या करना है? सुमेलित करना है, ठीक है। मीराबाई का मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों मीराबाई का मंदिर है ये चित्तौड़गढ़ में है, बिल्कुल सही है। नौ ग्रहों का मंदिर कहाँ पर है? तो ये किशनगढ़ में है, ये भी बिल्कुल सही है। सास बहू का मंदिर कहाँ पर है? नागदा में है, बिल्कुल सही है। एकलिंग जी का मंदिर कहाँ पर है? उदयपुर में है, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, चारों इसमें क्या है? बिल्कुल सत्य है। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। सत्तर नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न को सुमेलित कीजिए। दोस्तों यहाँ पे अपने को क्या करना है? सुमेलित करना है, बताना है कि जो कौन सा जो सिद्धांत है वो किसने दिया था, वो अपने को यहाँ पे बताना है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए चैतन्य महाप्रभु ने कौन सा सिद्धांत दिया था? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए गौड़ीय संप्रदाय का सिद्धांत दिया था इन्होंने, ठीक है, सॉरी गौड़ीय सिद्धांत दिया था। निम्बार्क, ठीक है, यहाँ पर देखिए निम्बार्क, निम्बार्क ने दोस्तों द्वैताद्वैतवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। वल्लभाचार्य ने शुद्ध द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। रामानुज ने दोस्तों विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार तीन दो एक, इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चार तीन दो एक यानी कि चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न इसमें देखिए जैनियों का ऐसा कौन सा महत्वपूर्ण त्योहार है जो चौमासे में एक सप्ताह तक मनाया जाता है? चौमासे में एक सप्ताह तक मनाया जाता है तो वो त्योहार है दोस्तों कौन सा? तो वो है पर्युषण पर्व। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बहत्तर नंबर का प्रश्न इसमें देखिए बेणेश्वर, सॉरी यहाँ पर देखिए बाणेश्वर का दुर्ग, बाणेश्वर धाम तो डूंगरपुर में है। यहाँ पर देखिए बाणेश्वर का दुर्ग भारत के तीन बड़े किलों में से एक निम्न स्थानों में कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? ठीक है, बताइए। ये बाणेश्वर का दुर्ग दोस्तों ये झालावाड़ में है दोस्तों ये, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान के मध्य युग में कौन सी असामाजिक प्रथा नहीं पाई जाती थी? तो बताइए कौन सी असामाजिक प्रथा नहीं पाई जाती थी? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देवदासी प्रथा। कौन सी प्रथा? देवदासी प्रथा। तो यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, जयपुर मीनाकारी का एक प्रसिद्ध स्थल है, इस कला को लाने का श्रेय किसको जाता है? दोस्तों इस कला को लाने का श्रेय है ये मानसिंह प्रथम को जाता है। किसको जाता है? मानसिंह प्रथम को। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट, निम्न स्थलों में से संत रैदास का जन्म स्थान कौन सा है? तो दोस्तों निम्न स्थलों में से संत रैदास का जन्म स्थान कौन सा है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बताइए, तो वो है बनारस। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, बनारस। आगे देखिए, सिरावन से तात्पर्य क्या है? दोस्तों सिरावन से क्या तात्पर्य है? सिरावन से तात्पर्य है दोस्तों ग्रामीण क्षेत्र में कृषकों का जो सुबह का भोजन होता है उसको बोलते हैं सिरावन। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस लोक देवता के मंदिर की बनावट मकबरा नुमा है? किस लोक देवता के मंदिर की बनावट मकबरा नुमा है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों गोगा जी। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, गोगा जी। आगे देखिए, स्थापत्य कला से जुड़ी हवेलियों को उनके स्थानों को सुमेलित कीजिए। अपने को बताना है कि दोस्तों कौन से जिले में कौन सी हवेली है, ठीक है। यहाँ पर देखिए उदयपुर में कौन सी हवेली है? तो दोस्तों उदयपुर में बागौर की हवेली है। कहाँ पर है? बागौर की हवेली, तो ये उदयपुर में है, ठीक है। जैसलमेर में कौन सी हवेली है? तो दोस्तों जालिम सिंह की हवेली है, ये जैसलमेर में है, ठीक है। और देखिए जैसलमेर में कौन सी हवेली है? तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसलमेर में नथमल की हवेली भी है और फड़ौदी में दोस्तों लाल सिंह डड्डा की हवेली है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दो चार एक तीन, दो चार एक तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है, दो चार एक तीन इसका बिल्कुल सही। आगे देखिए, वर्ष 2011 में राजस्थान में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत था। नगरीय जनसंख्या का जो प्रतिशत था वो दोस्तों कितना था? तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए राजस्थान का पूछा है नगरीय जनसंख्या प्रतिशत, तो दोस्तों 24.9 प्रतिशत है, ये नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है। अब आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 100 में से 24.90 गए तो कितने बचे? तो दोस्तों पिचहत्तर पॉइंट दस बचा और पिचहत्तर पॉइंट दस है ये दोस्तों ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान में कौन सी भेड़ की नस्ल नहीं है? राजस्थान में भेड़ की नस्ल कौन सी नहीं है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए नाली, मेलपुरी, सोनारी, ये तीनों हैं, ये दोस्तों भेड़ की नस्ल है, लेकिन मालवी है ये दोस्तों भेड़ की नस्ल नहीं है।
ठीक है, याद रखना है यहाँ पर। राजस्थान में दोस्तों मालपुरी, चोकला, सोनाली, नाली, पुंगल, मारवाड़ी, जैसलमेरी ये भेड़ की नस्ल पाई जाती है, लेकिन मालवी नहीं पाई जाती। ठीक है, यहाँ पे इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, कौन सा सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। एक तरफ उद्योग है, दूसरी तरफ स्थित है, अपने को बताना है कि कौन सा उद्योग कहाँ पर स्थित है। ठीक है दोस्तों, सुमेलित नहीं है वो बताना है। ठीक है, देखिए दोस्तों यहाँ पे वस्त्र कारखाना, वस्त्र उद्योग कहाँ पर है? तो दोस्तों ये भीलवाड़ा में है, बिल्कुल सही है। सीमेंट उद्योग है ये निम्बाहेड़ा में, बिल्कुल सही है। सोडियम सल्फेट ये डीडवाना में है, बिल्कुल सही है। उर्वरक मोडक ये गलत दे रखा है दोस्तों। उर्वरक के सर्वाधिक कारखाने कहाँ पर है? उदयपुर में है दोस्तों। कहाँ पर है? उदयपुर में। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में कौन से जिले सिद्धमुख सिंचाई परियोजना से सिंचित होते हैं? निम्नलिखित में से कौन से जिले सिद्धमुख सिंचाई परियोजना से सिंचित होते हैं? अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों, बताइए कौन सा? तो वो है दोस्तों हनुमानगढ़ और चूरू। हनुमानगढ़ और चूरू जिला है ये दोस्तों इस परियोजना से सिंचित होते हैं। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, चंबल बेसिन का विशिष्ट स्थलाकृतिक स्वरूप है। चंबल बेसिन का विशिष्ट स्थलाकृतिक स्वरूप कौन सा है? अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वो है दोस्तों उत्खात स्थलाकृति। उत्खात स्थलाकृति अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, इसमें राष्ट्रीय मरु उद्यान को किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों राष्ट्रीय मरु उद्यान को जीवाश्म उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, ये आप सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जीवाश्म उद्यान। ठीक है, आगे देखिए, इसमें देखिए ये 83, 84, ये वापस 83, ठीक है, ये कुछ यहाँ पे नंबरों में मिसप्रिंट हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बनास नदी का जो उद्गम स्थल है वो कौन सा है? दोस्तों बनास नदी का जो उद्गम स्थल है वो कौन सा है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तों बनास नदी का जो उद्गम है वो कुंभलगढ़ के नज़दीक नज़दीक में जो खमनोर की पहाड़ियाँ हैं वहाँ से बनास नदी का उद्गम होता है। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में खनिज है, दूसरी सूची सेकंड में दोस्तों यहाँ पे खनन क्षेत्र है। ठीक है दोस्तों, रॉक फॉस्फेट नाम तो सुना ही होगा आपने। रॉक फॉस्फेट खनिज का जो उत्पादन है ये दोस्तों कहाँ पर होता है? ये होता है दोस्तों डाफन कोटड़ा, सॉरी जामर कोटड़ा, ठीक है, जाफ, डा, जामर जामर कोटड़ा तथा फतेहगढ़ में रॉक फॉस्फेट खनिज का खनन क्षेत्र है। टंगस्टन का दोस्तों डेगाना में है, मैग्नीज का दोस्तों यहाँ पे लीलवानी में है और डोलोमाइट का दोस्तों धरियावाद तथा खमेरा में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें दो, देखिए इसमें दो चार दो चार तीन एक, दो चार तीन एक अपना इसमें क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में जिले हैं और सूची सेकंड में जिले हैं। देखिए उम्मेद सागर झील कहाँ पर है दोस्तों, ये तो आप सभी को पता होगा दोस्तों, जो उम्मेद सागर झील है ये कहाँ पर है, तो दोस्तों ये भीलवाड़ा में है, ठीक है, कहाँ पर है, भीलवाड़ा में। नक्की झील कहाँ पर है, तो दोस्तों ये माउंट आबू में है। माउंट आबू कहाँ पर है, सिरोही में है, ठीक है। पिछ-, पिछोला झील कहाँ पर है, तो ये उदयपुर में है। और तालाब शाही कहाँ पर है, तो ये धौलपुर में है। यहाँ पर चार एक दो तीन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चार एक दो तीन, यानी कि अपना इसमें दोस्तों ये देखिए इसमें दो कर लेना, तो यहाँ पे दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चार एक दो तीन। आगे देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से कौन से जिलों के समूह में सबसे कम महिला साक्षरता दर अंकित है? बताइए 2011 की जनगणना जनगणना के अनुसार निम्न में से कौन से जिलों के समूह में सबसे कम महिला साक्षरता अंकित है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वह है दोस्तों जालोर, सिरोही और जैसलमेर में। जालोर, सिरोही और जैसलमेर में सबसे कम महिला साक्षरता दर है, तो यहाँ पे तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 87 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान में नए जल संभर के चुनाव में निम्न में से किस मापदंड यानी कि यानी कि किस मानदंड को सर्वाधिक महत्व है यानी कि मान्यता दी जाती है? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं, ठीक है, भारीता दी जाती है। देखिए इसमें राजस्थान में नए जल संभर के चुनाव में निम्न में से किस मानदंड को सर्वाधिक भारीता महत्व दी जाती है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है क्षेत्र जिसमें पेयजल की संकट यानी कि पेयजल की विकट कमी हो। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 88 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, हाल ही में वन विभाग राजस्थान ने गोडावन के अंडे सेने की कृत्रिम विधि हेतु निम्न में से जिस संस्था में जिस संस्था से सहयोग करार किया है वह कौन सी है? हाल ही में वन विभाग राजस्थान ने गोडावन के अंडे सेने की कृत्रिम विधि हेतु निम्न में से जिस संस्था से सहयोग करार किया है वो संस्था कौन सी है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो संस्था है दोस्तों इसमें wild life institute of India Dehradun, ठीक है, इस संस्था से सहयोग करार किया है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें कृषि विभाग राजस्थान के मृदा वर्गीकरण के अनुसार रेवरीना मृदा पाई जाती है। दोस्तों ये रेवरीना मृदा पाई जाती है तो ये पाई जाती है गंगानगर में। कहाँ पर? गंगानगर में। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा गंगानगर। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें भारत सरकार के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के सहयोग से green tech mega food park ने अपनी पहली इकाई स्थापित की। तो दोस्तों green tech mega food park ने अपनी पहली इकाई है वो रूपनगढ़ अजमेर में स्थापित की थी। दोस्तों रूपनगढ़ अजमेर में स्थापित की थी। राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। इक्यानवे नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, नाथरा की पाल तथा मोरिजा बानोला क्षेत्र में खाने हैं तो वो किसकी खाने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है लोहा अयस्क की खाने हैं। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान का द्वितीय परमाणु ऊर्जा संयंत्र प्रस्तावित है। राजस्थान का द्वितीय परमाणु ऊर्जा संयंत्र प्रस्तावित है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बांसवाड़ा में प्रस्तावित है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा कहाँ स्थित है? बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों श्री गंगानगर में ये स्थित है। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा श्री गंगानगर में। आगे देखिए, वर्ष 2021-22 के दौरान राजस्थान में प्रति व्यक्ति आय कितनी रही? राजस्थान में प्रति व्यक्ति आय है वो कितनी रही? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों एक लाख पैंतीस हज़ार दो सौ अट्ठारह रुपये। ठीक है, ये दोस्तों प्रचलित कीमतों पर है। ठीक है, 2021-22 में राजस्थान में प्रति व्यक्ति आय कितनी रही? एक लाख पैंतीस हज़ार दो सौ अट्ठारह रुपये। तो यहाँ पे एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। पिचानवे नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, हाल ही में लागू की गई राजस्थान फिल्म पर्यटन प्रोत्साहन नीति 2022 में कौन से प्रावधान शामिल हैं? बताइए, हाल ही में लागू की गई राजस्थान फिल्म पर्यटन प्रोत्साहन नीति 2022 में कौन से प्रावधान शामिल हैं? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों, बताइए कौन से। अपने को कूट भाषा में दोस्तों क्या करना है, उत्तर देना है। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं। देखिए दोस्तों इसमें राज्य में फिल्म शूटिंग को प्रोत्साहित करना, ठीक है, राजस्थानी भाषा में फिल्म है, देशी विदेशी फिल्म निर्माताओं को राजस्थान में शूटिंग करने पर अनुदान देना, ठीक है, और नगद व अवार्ड व नगद पुरस्कार प्रदान करना। तो दोस्तों इसमें चारों ही सही है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, लता जी द्वारा गाया गया प्रसिद्ध गीत ए मेरे वतन के लोगों ने किस युद्ध में शहीद हुए भारतीय सैनिकों के सम्मान में लिखा गया था? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो युद्ध कौन सा हुआ था जिसमें शहीद हुए सैनिकों के सम्मान में वो लिखा गया था? वो लिखा गया था दोस्तों भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में ये युद्ध हुआ था। भारत चीन उन्नीस सौ बासठ में जो युद्ध हुआ था उसमें मारे गए सैनिकों के सम्मान में ये गीत लिखा गया था। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, 2021-22 में राजस्थान का औद्योगिक उत्पादन सूचकांक दिसंबर 2021 तक कितना रहा? तो दोस्तों कितना रहा, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों एक सौ इकतीस पॉइंट तैंतीस रहा। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, एक सौ इकतीस पॉइंट तैंतीस रहा। नेक्स्ट आगे देखिए, प्रदेश के किस शहर में कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ राजस्थान का शिलान्यास किया गया है? प्रदेश के किस शहर में कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ राजस्थान का शिलान्यास किया गया है? अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों जयपुर में। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। 99 नंबर प्रश्न है, 26 जनवरी 2022 को राजभवन जयपुर में संविधान पार्क का शिलान्यास किया गया है, जिसके विषय में सही कथन है वो कौन सा है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए सही कथन कौन सा है। देखिए संविधान पार्क में चरखा काटते गांधी जी की प्रतिमा बनेगी, बिल्कुल सही है दोस्तों। और देखिए संविधान पार्क में महाराणा प्रताप व चेतक की मूर्ति भी लगेगी, बिल्कुल सही है। यहाँ संविधान के 22 भागों का रोचक प्रस्तुतिकरण होगा, बिल्कुल सही है। ठीक है, चौथा देखिए यहाँ राष्ट्रीय आंदोलन के क्रांतिकारियों का सचित्र वर्णन होगा, ये गलत हो जाएगा, इसमें एक दो तीन ही सही है, चौथा अपना इसमें गलत हो जाएगा, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। इसमें आगे देखिए सौ नंबर का प्रश्न है, मुख्यमंत्री दुग्ध संबल योजना अंतर्गत एक अप्रैल 2022 से अनुदान दो रुपये प्रति लीटर से बढ़ाकर कर दिया गया है। तो दो रुपये प्रति लीटर से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो दोस्तों पाँच रुपये प्रति लीटर कर दिया गया है। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको lab assistant यानी कि प्रयोगशाला सहायक भर्ती परीक्षा के लिए प्रथम पेपर के लिए मॉडल पेपर नंबर चार है वो कंप्लीट करवा दिया है। अगर आपने पिछले तीन मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, प्रयोगशाला सहायक मॉडल पेपर के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।